हेलो एवरीवन, आज है नाइन्थ जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Paytm के बारे में। देखिए, Paytm ने ना पिछले कुछ दिनों में बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ी है, आग की तरह भागा है ये शेयर। और वीडियो में बातचीत करेंगे कि वजह क्या है और बड़े-बड़े ब्रोकरेज हाउसेस ने क्या कमेंट्री करी है इस कंपनी को लेकर। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Paytm का शेयर आठ सौ तेरह रुपये पर है। आज बाजार में गिरावट थी, फिर भी साढ़े पाँच परसेंट की बढ़िया तेज़ी है यहाँ पर। अगर पिछले एक महीने में अगर आप देखो तो बारह परसेंट का ग्रोथ है, लेकिन अगर इसके लोअर लेवल से कंपेयर करेंगे, जो कि अभी छः जून को ही अगर हम देखें तो ये सात सौ दस रुपये का शेयर था और सिर्फ तीन ट्रेडिंग सेशन में ये सात सौ दस रुपये, सात सौ नौ रुपये से आठ सौ तेरह पर आ चुका है। तो बड़ी रफ्तार आई है, तीन दिनों में लगातार तेज़ी है और बड़ी तेज़ी इसने दिखाई है। उसकी सबसे बड़ी वजह है आरबीआई की तरफ से आया हुआ अपडेट। तो देखिए, Paytm gains on RBI nod to first loan default guarantee model, जिसके चलते तीन दिनों से लगातार शेयर भाग रहा है। यहां पर खबर कुछ इस तरीके से है कि तेजी आई क्योंकि आरबीआई ने अप्रूव किया है इनका जो प्रोग्राम था first loan sorry first loss default guarantee का जो था उसको यहाँ पर the F L D G, मतलब यही वाला first loss default guarantee is a popular product that fintech in the country use to form partnership with banks and NBFCs. It help banks and NBFCs cover potential losses as well as gives them confidence that fintech understand the credit risk. Under the F L D G, the fintech help banks and the N B F C recoup losses that occurred when customer defaults on the payments. तो सिंपल सी बात है भैया, कस्टमर जब भी पेमेंट में डिफ़ॉल्ट करते हैं तो ये उनको बचाने का काम सिंपल करता है। और जाहिर सी बात है कि इसके ज़रिए एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो रहा है बैंक्स और एनबीएफसी में भी कि भैया जो फिनटेक्स है ना ये समझते हैं क्रेडिट रिस्क को। और ये बड़ी बात निकल कर आई है कि भैया आरबीआई ने इसका अप्रूवल दिया है, जिसके चलते अगर हम देखें तो तेज़ी देखने को मिल रही है। Before the digital lending norms was introduced, fintechs and the banks had developed the F L D G model on their own, where the former provided guarantees to compensate for up to the certain percentage on the default of the loan portfolio. तो देखिए, सिंपल सी बात है, जिसके चलते तेज़ी आई है उसकी सबसे बड़ी वजह यही है। और इसको लेकर अगर हम बड़े-बड़े ब्रोकरेज और एनालिसिस की बात करी जाए तो भैया पॉजिटिव तो है। हालांकि शेयर में ग्रोथ की एक वजह ये भी है कि इनके जो लोन डिसबर्समेंट है उसमें भी बहुत बड़ा जंप आया है, काफ़ी बड़ा जंप हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। Couple of days back Paytm in the exchange filing said it continue to expand its customer base in May and made disbursement worth 5500 crore for the month, ठीक है। और Paytm also said 75 lakh merchants are now paying subscription for its payment devices. तो ये बड़ी बात है कि कंपनी भैया अच्छा परफॉर्म कर रही है और नंबर्स में इंप्रूवमेंट दिख रहा है, जिसके चलते अगर हम देखें जिसके चलते अगर हम देखें तो ब्रोकरेज वो यहाँ पर पॉजिटिव दिखाई दे रहे हैं। B O F A Securities has upgrade the stock to buy with 1 year target price of 885 rupees. Again एक साल का टारगेट है ये। तो देखो एक चीज़ समझो यहाँ पर कि 813 पर शेयर जा चुका है, ठीक है। अब थोड़ा ऊपर जाएगा, एक प्रॉफिट टेकिंग आपको ज़रूर देखने को मिलेगी, क्योंकि जब ऐसे फॉर्मेशन बने हैं ना, इससे पहले भी अगर आप देखो तो 440 से तेज़ी आई थी, ये 705 तक गया था, बाद में ऐसी गिरावट भी आई कि ये वापस 550 पर भी आ गया था। तो सेम चीज़ वहाँ पर भी होने के चांसेस है, क्योंकि देखो Paytm हो, मतलब Paytm हो गया, जोमैटो हो गया, पॉलिसी बाजार हो गई, यहाँ पे पता है प्रॉब्लम क्या है, एक अर्ली इन्वेस्टर्स, अर्ली इन्वेस्टर भैया एग्जिट ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तो जब भी ऐसी कोई इवेंट होती है, जब भी शेयर में बड़ी रफ्तार आती है, अर्ली इन्वेस्टर बैठे होते हैं प्रॉफिट टेकिंग के लिए। आप देखो इससे पहले भी जब ये तेज़ी आई थी, ठीक है, तो बड़ी प्रॉफिट टेकिंग आई थी, फिर वापस शेयर गिरा था, वापस यहाँ पर तेज़ी बनी थी, ठीक है। और ये जो तेज़ी की वजह थी, वो वजह क्या थी यहाँ पर, जब शेयर सीधा पाँच सौ रुपये से सीधा सात सौ पर गया था, वजह क्या थी इसकी? वजह थी कि भैया कंपनी ने जो था प्रॉफिट दिखाया था, एबिटा पॉजिटिव हुए थे ये तब, और एक बड़ी रफ्तार आई। लेकिन जब ये तेज़ी आई ना, तो जो अर्ली इन्वेस्टर थे ना, उन्होंने सही है भैया धड़ाधड़ ऑर्डर लगाए बिकवाली के, और वापस शेयर गिर गया नीचे। तो इस बार भी ये जो, जो तेज़ी आ रही है, देखो मैं मानता हूँ कि लॉन्ग टर्म Paytm में अच्छा ग्रोथ है, डेफिनेटली ग्रोथ है यहाँ पर, क्योंकि न्यू न्यू एज कंपनी है और धीरे धीरे भैया अच्छी चीज़ें देखने को मिल सकती है यहाँ पर। लेकिन जो अर्ली इन्वेस्टर्स है, मुझे लगता है कि कभी भी वो ट्रिगर बटन दबा सकते हैं यहाँ पर तेज़ी आती है तो। और इसीलिए जो एक साल का टारगेट है वो यहाँ पर ये बी ओ एफ ने आठ सौ पचासी रुपये के आसपास का दिया हुआ है यहाँ पर। और देखो कंपनी ने जो अपना साउंड बॉक्स जो लाकर आया है ना, इसने कहीं ना कहीं गेम को बदला है हाल फिलहाल में। इसके अलावा मोतीलाल ओसवाल की अगर हम बात करें तो उनकी भी बाई कॉल है यहाँ पर, और नौ सौ रुपये का टारगेट इन्होंने दिया है। टोटल ग्रोस मर्चेंडाइज वैल्यू अगर हम देखें तो वो स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रही है, पैंतीस percent year on year base से ग्रो कर रही है ये। और अगर बात करी जाए आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की, तो उन्होंने तो भैया एक हज़ार पचपन रुपये का टारगेट दिया है। सिटी रिसर्च की बात करें तो उनकी भी बाई कॉल है और एक हज़ार एक सौ तीन रुपये का टारगेट है यहाँ पर। तो काफ़ी बड़ा टारगेट देखने को मिल रहा है। लेकिन, लेकिन एंजल वन के जो किशन है जो सीनियर एनालिस्ट है, उनका ये कहना है कि Paytm has seen a strong move over the news on rating upgrade. On technical front, the stock has been able to sustain about 200 SMA on daily charts, जो सिंपल मूविंग एवरेज है वो। और as far as the level concern, the bullish gap of rupees 730 737 is likely cushions in the short term build, while the strong demand is around 700 odd zone. देखो सिंपल कहना कि 700 और जोन के ऊपर स्ट्रॉन्ग डिमांड आपको देखने को मिल सकती है। ऑन द कंट्री सस्टेन अगर आप देखोगे तो 800 रुपये का जो लेवल है वहाँ पर भी आपकी नज़र होनी चाहिए। इसके अलावा एक और है जिनका कहना है, जो प्रभुदास लीलाधर के टेक्निकल रिसर्चर है, वाइस प्रेसिडेंट है यहाँ पर, the stock has given a huge sprout. अगर हम बात करने जाए तो एक रेजिस्टेंस जोन भी था पहले मतलब साढ़े सात सौ रुपये के आसपास का। अब ब्रेकआउट है scope further targets eight twenty to eight forty, मतलब आठ सौ बीस से आठ सौ चालीस तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं यहाँ पर आने वाले दौर में। तो ये भी कहना है यहाँ पर। देखिए अलग अलग राय है सबकी, कुछ का ये भी कहना है कि भैया ओवरबोर्ड जोन में जा चुका है, those who want to enter the high target must stop loss with five forty five rupees. उनका ये भी कहना है पाँच सौ पैंतालीस का स्टॉप लॉस लगाओ और हाई लेवल तक जाने के चांसेस यहाँ पर ज़रूर है। तो देखिए यही कहूँगा मैं आपसे कि कंपनी है तो अच्छी, लेकिन जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि करेक्शन के लिए तैयार रहना पड़ेगा और अभी जिस रेंज पर है वो रिस्की तो है। यहाँ पर वॉल्यूम्स अगर आप देखोगे तो एक करोड़ साठ लाख से भी ज़्यादा के वॉल्यूम्स हमें देखने को मिल रहे हैं। इतना ही नहीं, according to money control user पंद्रह परसेंट लोग कह रहे हैं कि बेचो, पचासी परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदो। यहाँ पर मैं अभी उस पचासी परसेंट में नहीं हूँ। हालांकि ग्रोथ काफ़ी अच्छी आई है, 2022 के मुकाबले 2023 में रेवेन्यू काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर 3,890 करोड़ से 6,027 करोड़ तक का रेवेन्यू पहुंचा है एक ही साल में। प्रॉफिट भी अगर आप देखो तो लॉस ही अभी भी अभी भी लॉस है यहाँ पर, लेकिन एबिटा पॉजिटिव हुए हैं। उम्मीद करते कि आने वाले 2-3 क्वार्टर में चीज़ें इनके लिए बदलती हुई नजर आए। Paytm को लेकर अभी भी अगर हम बात करने जाए तो 92% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। देखो मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन है, लेकिन आठ सौ रुपये के ऊपर नहीं, ठीक है। यहाँ पर प्रमोटर कोई नहीं है। यहाँ पर आप देखिए एफ आई एल्स के पास 71.83% की होल्डिंग है और जब भी तेज़ी आई है एफ आई एल्स ने बिकवाली करी है यहाँ पर, और यही वजह है कि मैं थोड़ा सा कॉशियस हूँ अभी इस रेंज के आसपास। मुझे लगता है कि शायद थोड़ी बहुत प्रॉफिट टेकिंग आपको बीच बीच में देखने को मिलती रहेगी। यहाँ पर मेरे हिसाब से अगर शेयर वापस गिरता है और वापस अगर आपको साढ़े छः सौ की रेंज दिखाता है तब जाके एंट्री लेवल के मौके बन सकते हैं। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और Paytm के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.